Hello guys, welcome back to my channel. मैं श्वेता पांडे आप सभी का अपने YouTube channel anchaleducation में स्वागत करती हूँ। सो गाइस, जैसा कि मैं आपको life process पढ़ा रही थी, आज जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो है हार्ट। हम हार्ट के बारे में पढ़ेंगे कि हार्ट क्या होता है, कैसे वर्क करता है, इसके स्ट्रक्चर क्या क्या होते हैं। आप लोग बोलते हैं ना बच्चों कि मेरे हार्ट में आज ये फीलिंग आई, वो फीलिंग आई, तो आज हम जानेंगे कि क्या एक्चुअल में हार्ट में कोई फीलिंग होती है या नहीं होती है। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं हम अपना वीडियो। क्या कहता है हार्ट बच्चों, an important part of circulatory system. जैसा कि पता है आपको बच्चों कि हार्ट जो है वो सर्कुलेटरी सिस्टम का बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है। आपको पता है बच्चों की ट्रांसपोर्टेशन का वर्क हमारी बॉडी में कौन करता है, तो ट्रांसपोर्टेशन का वर्क हमारी बॉडी में ब्लड करता है, ठीक है बच्चों। एंड ये ब्लड को पंपिंग कौन करता है, वो करता है हमारा pumpingorganheart. ये बच्चों देखिए, ये हार्ट का स्ट्रक्चर है, ठीक है बच्चों। तो पंपिंग ऑर्गन है हमारा क्या, हार्ट। अब देखिए बच्चों, हार्ट एक मस्कुलर ऑर्गन है। That means muscular मतलब जो मांस से बना है, ठीक है बच्चों। तो हमारा हार्ट एक मस्कुलर ऑर्गन है, ठीक है बच्चों। एंड इसका जो वेट होता है वो 280 से 340 ग्राम होता है। इन मेल्स में आपको देखने को मिलेगा। एंड फीमेल में हम बात करें तो थोड़ा सा ये छोटा होता है, ज्यादा नहीं बच्चों, बट थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि छोटा होता है, जो कि होता है 230 से 280 ग्राम तक। एंड आपको पता है बच्चों कि जो इन्फेंट्स हैं, मीन्स जो शिशु हैं, उसमें कितना वेट होगा, 20 से 25 ग्राम, क्योंकि बच्चे तो वैसे भी छोटे से होते हैं एंड उनका हार्ट भी बहुत छोटा सा ही होगा, ठीक है बच्चों। एंड इसका जो location होता है वो कहाँ पे है बच्चों, location heart का location है थोरेसिक कैविटी में। अब बच्चों आप बोलेंगे थोरेसिक कैविटी क्या है, कुछ और नहीं बच्चों, वो हमारा जो चेस्ट कैविटी है उसी को हम थोरेसिक कैविटी बोलते हैं। ये मान लीजिए आपका हार्ट हो गया, ठीक है, ये आपका लंग्स, ठीक है बच्चों। तो दोनों लंग्स के बीच में क्या होता है बच्चों, होता है हमारा हार्ट। तो दो लंग्स के बीच में हार्ट होता है। अब आप बोलेंगे मैम कि आप बोल रही हैं कि हार्ट बीच में होता है, बट हमें तो फील लेफ्ट में होता है। तो आपको फीलिंग इसलिए आती है बच्चों क्योंकि जो हार्ट होता है वो देखिए स्लाइटली सा टिल्टेड होता है, मीन्स थोड़ा सा झुका होता है लेफ्ट की तरफ, इसलिए जो लेफ्ट की तरफ, ठीक है, इसलिए जो हमें लेफ्ट की तरफ हार्ट की फीलिंग ज्यादा आती है। इसका सिचुएशन मैंने आपको बता दिया, डायाफ्राम के ऊपर दोनों लंग्स के बीच में, ठीक है बच्चों, हार्ट होता है।
एंड बच्चों heart जो होता है वो कार्डियक मसल्स से बना होता है। कार्डियक मसल्स एक स्पेशल टाइप की मसल्स होती हैं जो कि heart का निर्माण करती हैं। जब भी आपको बच्चों कार्डियक शब्द लिखा हुआ मिले, इसका मीन्स होता है कि ये heart से रिलेटेड है। ये वर्ड किससे रिलेटेड है बच्चों? कार्डियक वर्ड हमेशा heart से रिलेटेड होगा। लेते हैं बच्चों structure of heart के बारे में। तो बच्चों आपको पता है कि heart क्या है। heart ब्लड को प्यूरिफाई करता है, ठीक है। heart एक हॉलो ऑर्गन है, मीन्स उसके अंदर कुछ भी नहीं है, खाली है, उसमें केवल ब्लड आता जाता है, उसमें प्यूरिफाई नहीं होता है ब्लड। ब्लड का प्यूरिफिकेशन वर्क लंग्स में होता है, ये हम आगे पढ़ेंगे। सो बच्चों कि जो हमारा heart है उसके 4 चैम्बर होते हैं। आपको पता है ना कि heart क्या करता है, ब्लड को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लाता है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरी बॉडी में सप्लाई कर देता है। तो ये काम कैसे हो रहा है इसे हम फिगर की हेल्प से समझते हैं। तो ये देखो बच्चों क्या है, ये हमारा 4 पार्ट है, ठीक है। heart के 4 पार्ट होते हैं, ठीक है। ऊपर वाले पार्ट को हम ऑरिकल बोलते हैं एंड नीचे वाले पार्ट को हम वेंट्रिकल बोलते हैं, ठीक है बच्चों। ऑरिकल मीन्स होता है अलिंद एंड वेंट्रिकल मीन्स होता है निलय हिंदी में, ठीक है बच्चों, जिसे हम हिंदी में निलय बोलते हैं और ऑरिकल को अलिंद बोलते हैं। ये जो इधर वाला साइड है हम इसको बोलते हैं राइट ऑरिकल एंड इस साइड को हम बोलते हैं लेफ्ट ऑरिकल, ठीक है बच्चों। नीचे वाला पार्ट जैसे कि आपको पता है ये वेंट्रिकल है, तो इसे हम बोलेंगे राइट वेंट्रिकल, इसे बोलेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है बच्चों। एंड जो ऑरिकल होता है वो थोड़ा सा छोटा होता है इन कंपैरिजन ऑफ वेंट्रिकल, जैसा कि आपको फिगर से क्लियर हो रहा होगा कि ऑरिकल छोटा होता है, वेंट्रिकल जो है उसका साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है बच्चों। इसके चारों तरफ ऊपर एक लेयर बना होता है, ठीक है बच्चों। क्या बना होता है? एक लेयर बना होता है जिसे हम बोलते हैं पेरिकार्डियम। क्या बोलते हैं बच्चों? पेरिकार्डियम बोलते हैं। पेरिकार्डियम क्या करता है? ये क्या करता है बच्चों, हमें मीन्स हमारे heart को प्रोटेक्ट करता है। इसके बीच में आपको ये डॉट डॉट थोड़ा सा दिख रहा होगा, जगह स्पेस है, इसके बीच में फ्लूइड भरा होता है, ठीक है बच्चों। क्या भरा होता है? फ्लूइड भरा होता है। अब इस फ्लूइड को आप क्या बोलेंगे? इस फ्लूइड को हम बोलेंगे पेरिकार्डियम फ्लूइड, ठीक है बच्चों। क्या बोलेंगे इसे? पेरिकार्डियम फ्लूइड बोलेंगे, जो कि हमें प्रोटेक्ट करता है इन्फेक्शन से, किसी भी जर्क से। ठीक है बच्चों, ये जो पेरिकार्डियम फ्लूइड है वो हमें प्रोटेक्ट करता है किसी शॉक से, किसी इन्फेक्शन से, कोई जर्क मान लो लग गया तो ये जो पेरिकार्डियम फ्लूइड है ये हमें प्रोटेक्शन का काम करता है। अब जैसा कि आपको दिख रहा होगा बच्चों की ये चार पार्ट में डिवाइड है, तो ये डिवाइड है इसलिए जिससे कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपस में मिक्स ना हो पाए। ठीक है, इसके लिए इसके बीच में सेप्टम बना होता है। सेप्टम क्या होता है बच्चों? सेप्टम मीन्स दीवार। इन चारों जो पार्ट हैं उसके बीच में सेप्टम बना होता है, दीवार बनी होती है जो इसको डिस्ट्रीब्यूट करके रखती हैं। ठीक है बच्चों, सो अब हम देखते हैं कि ब्लड का प्यूरिफिकेशन कैसे होता है। ये है बच्चों हमारी superior vena cava. Vena cava हमारी वेन है जो कि इम्प्योर ब्लड को लेकर आती है। पूरी बॉडी से ब्लड को कौन कलेक्ट करता है? तो वो हमारा कलेक्ट करता है सुपीरियर वेना कावा। सुपीरियर, ये दो वेन्स होती हैं, एक सुपीरियर वेना कावा, एक होती है बच्चों पोस्टीरियर वेना कावा या फिर इंफीरियर वेना कावा आप कह सकते हैं, जो कि इम्प्योर ब्लड को पूरी बॉडी से कैरी करती हैं और इसे राइट ऑरिकल में लाके छोड़ती हैं। ठीक है बच्चों, तो जो सुपीरियर वेना कावा है ये सारे ऊपर के पार्ट से, मींस हार्ट के ऊपर के पार्ट से, that means आपका हो गया लिप्स हो गए, नोज हो गए, ईयर हो गए, ये सारे जितने भी आपके बॉडी पार्ट्स हैं उन सब से ब्लड कौन लाता है? तो सुपीरियर वेना कावा लेकर आती है हार्ट तक। ठीक है बच्चों, एंड जो इंफीरियर वेना कावा है वो हार्ट के नीचे वाले पार्ट, जैसे आपके किडनी हो गई, लेग्स हो गए और आपके फीट हो गए, इन सब से ब्लड कौन लेकर आता है? तो वो लेकर आती है बच्चों पोस्टीरियर वेना कावा। ठीक है बच्चों, तो वेना कावा कुछ नहीं, एक वेन है जो कि क्या कैरी करती है? इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, आप लोग इसे नोट कर लीजिए। एंड यहाँ पे देखिए, ये यहाँ से ब्लड, इस फिगर में आप देख लीजिए कि यहाँ से ये जो राइट ऑरिकल है यहाँ से ब्लड इंटर होता है, जितनी भी इम्प्योर ब्लड है ये यहाँ से इंटर हो रही हैं, किसमें बच्चों? राइट ऑरिकल में। एंड राइट ऑरिकल में तीन वॉल्व होती है, ठीक है बच्चों, जिसे हम लोग ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। ये ब्लड आ जाता है तो ये ट्राइकस्पिड वॉल्व खुलता है और ब्लड कहाँ पे आ जाता है बच्चों? हमारा राइट वेंट्रिकल में ब्लड आ जाता है। ठीक है, वो ब्लड किस में आ जाता है? राइट वेंट्रिकल में। यहाँ से पल्मोनरी आर्टरीज जुड़ी होती हैं जो कि ब्लड को कहाँ ले जाती हैं? लंग्स में। अब आप बोलेंगे पल्मोनरी आर्टरी क्या होता है? तो पल्मोनरी आर्टरी हमारी फुसफुसीय धमनी होती है जो कि इम्प्योर ब्लड को लंग्स तक ले जाती है। यहाँ से ब्लड प्यूरिफाई हो जाता है। तो प्यूरिफाई होने के बाद ये जो लंग्स से ब्लड है वो पल्मोनरी वेन्स के थ्रू, मतलब फुसफुसीय सिराओं के थ्रू ये कहाँ पे आएगी, लेफ्ट ऑरिकल में ब्लड आ जाएगा। अब कौन सा ब्लड आ रहा है, अब आ रहा है हमारा प्योर ब्लड। ठीक है बच्चों, याद रखिएगा ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट ऑरिकल में आएगा। अब यहाँ से देखिए ये ब्लड जब नीचे आएगा तो यहाँ पे लगा होता है बाइकस्पिड वॉल्व, जो कि क्या करता है बच्चों कि ब्लड को ओवर मीन्स दोबारा ऊपर फ्लो नहीं होने देता। आपको पता ही है अगर ये दोबारा ऊपर फ्लो हो गया तो क्या होगा, ठीक है, तो ऊपर फ्लो नहीं होने देता है। ठीक है, ये हमेशा ब्लड जो है वो नीचे की तरफ ही फ्लो होता है। ठीक है, तो नीचे की तरफ फ्लो होगा तो किसमें आ जाएगा, ये बाइकस्पिड वॉल्व खुलेगा तो ये लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आ जाएगा। एंड ये लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड अयोटा के थ्रू, यहाँ पे देखिए आप, अयोटा के थ्रू पूरी बॉडी पार्ट्स में सप्लाई हो जाता है। ठीक है बच्चों, I hope आपको ये हार्ट का स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। एंड आपको दिख रहा होगा बच्चों कि हार्ट में ब्लड दो बार आया और दो बार गया। आपने देखा पहले पूरी बॉडी से ब्लड आ रहा था, जो कि था बच्चों हमारा इम्प्योर ब्लड। पूरी बॉडी से ब्लड आ रहा था, deoxygenated blood right auricle में। Then यहाँ से ट्राइकस्पिड वॉल्व खुला तो ये राइट वेंट्रिकल में आके ये प्यूरिफाई होने के लिए पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में आ गया। तो हमने देखा कि ब्लड दो बार आ रहा है, दो बार जा रहा है, इसलिए हम इस सिस्टम को डबल सर्कुलेटरी सिस्टम बोलते हैं। ठीक है बच्चों, आपको समझ में आया कि डबल सर्कुलेटरी सिस्टम क्या है, कि ब्लड दो बार आ रहा है हमारे हार्ट में, दो बार जा रहा है, सो that हम इसे बोलेंगे डबल सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है बच्चों, I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ से देखिए ये हमारी पल्मोनरी आर्टरीज है जो कि इम्प्योर ब्लड को कैरी करती हैं। ठीक है, एंड ये जो हमारा यहाँ पे ये जो हमारा लेफ्ट राइट वाला पार्ट है, ठीक है, राइट वाला पार्ट है, इसमें हमेशा इम्प्योर ब्लड होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। एंड जो हमारा लेफ्ट वाला ऑरिकल है, मींस लेफ्ट वाले पार्टिकल में, लेफ्ट ऑरिकल लेफ्ट वेंट्रिकल में, उसमें हमेशा प्योर ब्लड कैरी होता है। तो आपसे क्वेश्चन करता है बच्चों कि जो इम्प्योर ब्लड है, ठीक है, वो कहाँ से इंटर करती है, सबसे पहले हार्ट में ब्लड इंटर कहाँ से होता है? तो हमारा सबसे पहले ब्लड में हार्ट में ब्लड कहाँ से इंटर होता है, तो राइट ऑरिकल में सबसे पहले ब्लड इंटर होता है। ठीक है बच्चों, आप देखेंगे ये वाला पार्ट हमारा राइट वाला पार्ट हो गया, ये हमारा लेफ्ट पार्ट। जब हम अपने हार्ट को देखेंगे तो ये हमें राइट दिखेगा और ये हमें राइट हमारा पार्ट होगा, ये हमारा लेफ्ट पार्ट होगा, इसलिए हम इसको राइट लिखे हैं, इसको लेफ्ट पार्ट लिखे हैं। I hope is that clear आपको। I hope आपको जो मैंने समझाया समझ में आ गया होगा। अब एक बार फिर से हम इसे रिवीजन करते हैं, क्विक रिवीजन। ठीक है बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपने ऐसे फिगर बना के आपने पेपर अगर दिया, पेपर में अगर आपने बनाया तो आपको बहुत मार्क्स मिलने वाले हैं। सो that इसे हम एक बार फिर से देख लेते हैं कि हमारा ब्लड कैसे आया कैसे गया, ठीक है। तो superior vena cava and inferior vena cava impure blood को हमारा लेकर आती है राइट ऑरिकल में, ठीक है बच्चों, जो कि हमारा क्या है, इम्प्योर ब्लड है। यहाँ से एक ट्राइकस्पिड वाल्व खुलता है जहां से ये ब्लड राइट वेंट्रिकल में आ जाता है। राइट वेंट्रिकल में जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में जाता है प्यूरिफाई होने के लिए। Then ये हमारा जो लंग्स से प्यूरिफाई होने के बाद पल्मोनरी वेन्स होती हैं जो कि ब्लड को कैरी करती हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं एंड लेफ्ट ऑरिकल में उसे लाके छोड़ती हैं। जब ये बच्चों लेफ्ट ऑरिकल में आ गया ब्लड तो यहाँ से बाइकस्पिड वाल्व खुलता है, फिर ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है, यहाँ से ब्लड प्यूरिफाई होकर ब्लड पूरी बॉडी में आयोटा के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। I hope बच्चों ये आपको समझ में आ गया होगा कि हमारा जो प्योरिफिकेशन है ब्लड का वो कैसे होता है। तो अब आप बोलेंगे मैम आपने फीलिंग्स बताया ही नहीं कि हार्ट में फीलिंग्स होती हैं या नहीं। तो बच्चों मैंने पूरे प्रोसेस में क्या आपको फीलिंग्स के बारे में कुछ बताया? नहीं। सो फीलिंग्स हमारे हार्ट में नहीं होती हैं, फीलिंग्स होती हैं हमारे माइंड में, इमोशंस भी हमारे माइंड में होते हैं। तो हार्ट क्या करता है बच्चों, केवल ये पंपिंग ऑर्गन है और ये ब्लड का सप्लाई करता है, ना कि कोई फीलिंग्स है, ठीक है बच्चों। तो आप बोलेंगे मैम हम तो कल बाहुबली देखने गए थे, उस पर मेरा दिल आ गया था। ये सारी चीजें बच्चों आपका माइंड कंट्रोल करता है, ऐसी कोई भी फीलिंग नहीं होती, आप तो याद रखिए, ठीक है बच्चों। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड आप लोग इसे अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए जिससे उन्हें और भी हेल्प हो सके। Thank you.